सबसे पहले जो आप सबको जानकरी है कि जिस तरीके से क्रोणा वारस देश भर महिनी पूरी दुनिया में एक चिंता का विशे बना हुआ है उसको लेकर निरंदर हमारी केंदर सरकार और हमारे प्रधानमंतरी आधनिया नरेंदर मोदी जी खुद इन चीजों की मोनिटरिंग कर रहे हैं प्रदान मंद्री जी खुद बार बार टूइट करके कैसे साबधानी बरतें उसको लेकर जानकारी दी जा रही है इसी बात को देखते हुए इसकी गंभीरता को देखते हुए लोगजन शक्ति पार्टी जो बिहार फर्स बिहारी फर्स यात्रा जिसकी शुरुवात हम लोगों ने लगबग महीना भर पहले की थी और बीस से जादा जिलो से वो यात्रा होकर गुजर चुकी है और जिसका बहुत खुबसूरत हम लोगों को लोगों के दौरा जो इसका रिस्पॉंस मिला जो लोगों ने जिस तरीके से इस यात्रा को एप्रिशेट किया और खास तोर पर जो कारे करताओं का एक जोश देखने को मिला इस यात्रा को लेकर और इस यात्रा के बाद 14 अपरिल को होने वाली रैली को देखकर तो उसको लेकर हम लोग काफी सक्रिय रूप से हम लोग आगे बढ़ रहे थे पर जिस तरीके से निरंतर केंद सरकार दोर धशान िर्देश दिये गए कि public gathering नहीं होनी चाहिए भीडबार जादा नहीं होनी चाहिए भीडबार वाले कारिक Crm से बचना चाहिए कहीं न कहीं हर किसी की जिए जमिदारी बनती है क्यए करative कोई खुद भी साफधान रहे और लोगों को भी साफधानी परतने के लिए प्रेरित करें यह कही ना कही हम लोग को इस बात का एसास हुआ कि जब कारेक्रम में हम लोग जाते हैं गैजरिंग होती है बीड़वार जादा हो रही है और भगवान ना करें उसकी वज़ा से कभी कल किसी को कोई इस तरीके की बिमारी हो तो वो सही नहीं जब तक करोना वाइरस को नियंत्रन में नहीं लिया जाता है तब तक के लिए इसको स्थगित किया जाएगा स्थगित करने का मतलब यही है कि इसको जैसे ही स्थिती थोड़ी कंट्रोल में आएगी decide की जाएगी और जिस तरीके से यह यातरा चल रही थी वापस से इसको उसी तरीके से हम लोग शुरू करेंगे हाँ इतना जरूर है कि कल से जब से हम लोगों ने इसकी announcement की है तब से निरंतर जिन जिन जिलों में कारेकरम बाकी था वहां से निरंतर कारेकरताओं के फोन, मेसेज़स, वाटसैप, संदेश, निराशा काफी हुई है उन लोग को आपके माध्यम से मैं अपने तमाम कारेकरताओं को यह बताना चाहता हूं कि इसमें निराश होने की जरुरत नहीं है मैं समझ रहा हूँ कि आप लोगो ने काफी तैयारी की थी, काफी समय से इस यात्रा को लेकर उचसाहे थे, अपने अपने जिला में इंतजार कर रहे थे कि कभी यात्रा आएगी और वो अपने माध्यम से इस यात्रा की बहतरी के लिए क्या क्या सुजाव हो या रैली को लेकर किस तरीके से आगोशना पद्र को लेकर जो सुकता कारे करताओं में थी उसको लेकर जरूर निराशा हुई है पर मैं आपके माध्यम से बस बताना चाहूँगा कि निराश होने की जरूरत नहीं है जैसे ही स्थिती बेतर होगी वापस से हम लोग इस पर आएंगे और जो हम लोग के मुद्दे जो चलते रहे हैं वो निरंतर चलते रहेंगे क्योंकि टॉल फ्री नंबर अभी भी हम लोग का काम कर रहा है अभी भी विविन माध्यमों से हमारे जिला अध्यक्षों के माध्यम से हमारे जिला प्रभारियों के माध्यम से लोग जन्शक्ति पार्टी के जितने प्रदेश उपाध्यक्ष हैं उनके माध्यम से निरंतर अभी भी हम लोग को सुझाव आ रहे हैं हम लोग पूरी तरीके से बिहारी फॉर्स विजन डॉक्यमन टूथाउजन च्वेंटी जो की लोग जन्शक्ति पार्टी का पदादी कारियों के माध्यम से जितने और सुझाव आते रहेंगे उसकी जानकारी भी मैं विभे माध्यमों से सोचल मीडिया के माध्यम से आप लोग के बीच भी मैं साजा करता रहूंगा जैसे इसके पूर में मैंने तमाम जानकारियां साजा की है डायल हंडेड को लेकर मेरी चिंताएं हो, महिला पुलिस को लेकर मेरी चिंताएं हो या फिर नियोजिस सिक्षकों को लेकर जो जो चिंताएं जंता ने मेरे समक्ष रखी तो इस तरीके से जंता जो जो आगे सुझाव देती रहेगी जो जो मुद्दे संग्यान में देती रहेगी इसको मैं जरूर आप लोग के समख्ष रखता रहूंगा और वो मुद्दे इसी तरीके से उड़ते रहेंगे उसमें हम लोग कहीं कोई कमी नहीं आएगी बट हाँ यात्रा हम लोग एक बार ये स्तिदीन में इंद्रित होती है उसके बाद हम लोग यात्रा के हम लोग किये वे बिलिन पंचायतों का दौरा करके क्योंकि तमाम जिला देख्षों को भी टार्गेट दिया गया है कि उनको हर जिले उनको हर पंचायत में उनको सदसे बनाने हैं अब उनको अगला टार्गेट इस दौरान में उनको अगला टार्गेट जो है उनको बूत का दिया का कोई कारेकरम उसको अभी हम लोग नहीं करने जा रहे हैं बस मैं उमीद करता हूँ ये विश्वास रखता हूँ कि जो परिस्तिती बनी है उससे घवराएं नहीं बार बार मुझे लगता है तमाम प्रदान मंत्री जी और सब लोग इस बात की अपील कर रहे हैं घवराने की जूरत नहीं है बस साब्धानी बरतने की जूरत है हम लोग भी अपनी इंडिविज्वल रिस्पॉनसिबिलिटी हम लोग भी निभा रहे हैं साब्धानी बरतने को लेकर आप सब के मादम से मैं प्रदेश की जनता से भी बस या आगरा करूँगा कि साब्धान रहें बार हमारे देश में आई है और अब हमारे प्रदेश में भी जिस तरीके से यह आ गई है मुझे लगता है मिलकर साब्धानी के साथ हम लोग इस से निभड सकते हैं अब इसके लावा रहे हैं मैं उमीद करता हूं अब एक्षा रखता हूं बहराल मेरी यात्रा के दोरान जिस त specific matter है और जिस तरीके से राज्य सरकार ने तकपर्ता से कल इसके उपर कई कृदश में आइ हैं पब्लिक प्लेसिस को शटडाउन करने की बात हो पार्क's को बं किया है या मॉल्स की बात है या स्कूल कॉलेजिस की बात है सिनेमा घरों की बात है तो सरकार ने मश्बूत कदम उठाए हैं, उमीद रखता हूँ कि अस्पतालों में भी इसके पुक्ता इंतजाम हो, देश भर में हम लोग देख रहे हैं कि सारे अस्पतालों में मजबूत इंतजाम किये जा रहे हैं, प्रिकोशनरी स्टेप्स उठाये जा रहे हैं कि कल को कोई ऐसी भगवान ना करे परिस्ति बनती है, तो उसके लिए पहले से तैयारी हो, तो मेरा विश्वास है हमारी सरकार पर, राज्य सरकार पर, कि क्योंकि ये एक महामारी भी घोशित कर दी गई है, डबली एचो द्वारा, तो उसको लेकर व्यापक कदम जो उठानी की जूरत है, सरकार उठाई गी. लिए जल जला में लेकर पर, ये मुझे आमुमान हर जिले में सुनने को मिला, वहां के अस्ताणिय जलों में उबलत उपकरन अबलबद यहां, जो बासिक इंस्ट्रूमैंटस भी होतें, Capital यहां तक मुझे कि एक बातनी की परात्निक ऑंदर में बी-वी की मशीन तक भी नह यहां पे वो उपकरन उपलब भी हैं तो उसको कोई चलाने वाला नहीं है। और अगर है तो वो सिर्फ कमपाउंडर लेवल का कोई व्यक्ति हैं। उचित मात्रा में डॉक्टर्स उपलब नहीं है। यह वाली समस्या मुझे अधिकान जिलों में सुनने को मिली। कि जितने डॉक्टर्स सांक्षन पोस्ट जो होती हैं, जो अधिकरित न्यूक्तियां जितनी होनी चाहिएं। वो सांक्षन पोस्ट पूरी नहीं हैं। डॉक्टर्स पूरी तरीके से उपलब नहीं है, महीला डॉक्टरों की निरंतर हर जले से महीलाओं ने इस समस्या को उठाया, जो प्रेग्नेट विमन हैं, उन्होंने बार बार इस बात को बोला, कि हम लोगों को बहुत दिक्कतों का सामना करना परता है, ये मोर और रेस कि नियुक्ति करने की जुरूत ही क्यों पड़ती है, जो जितने रिक पद हैं, जितनी सांक्शन पोस्ट हैं, अगर हम उसे ही बहर के रखेंगे, तो नियुजंक के माध्यम से हम लोग को सिक्षक को शायद लेने की जुरूत ही नहीं पड़े, और सिक्षक बताते हैं कि हम कर न्यूक्ति के लिए आवेदन आया गया था जो हम लोगो ने भरा था बट वेराल ये सब जाच का विशे हैं मैंने अपने घोशना पत्र में जरूर स्वास को लेकर जहां जहां पर भी हम लोगो सुधा लगे कि हम लोगो करने चाहिए उपकरन उपलब कराने को लेकर हो डायलेसे जगओ लिए एक बहुत वड़ी चिंदा का विशे है हम के मई इत प zones के मिरूभ बहीन हए दो से तीन बार डायलेसिस के ले आना पड़ता है जिलों में ना के बराबर यह सुविधा उपलब्ध है कई जिलों से मरीजों को पढ़ना आना पढ़ता है डायलेसिस कराने के लिए वो मरीज हफते में तीन तीन बार पढ़ना आ रहा है तो नियोजीद सिख्षकों की जरुवत नहीं पड़ती, आप तो मैं बता जू कि सर्दार ने रेगूरर्ट पीचर्स की जित्री वेकेंसी है, रिटार्जमेंट के साथ उसको डाइंग निकले कर लिया है, वो पद ही समाब्स होते जा रहे हैं, तो यही तो चिंदा के विश् आपको करानी पड़ेगी, आपको देखना होगा कि कितनी जरुवत है वहाँ पे, टीचर होगी है, तो यह तो आप लोग भी जाएंगे कभी, आप लोग भी प्रखंड में जितने स्वासखेंद्र होते हैं, वहाँ पर आप लोग जाएंगे, और वहाँ की जैसे आप हालत या सदर, अस्पतालों की भी मैं फौदार मैटर में बात करूँगा, तो वहाँ पर चीजे जितनी बहतर होनी चाहिए, शायद ये उन में से एक कारण रहा है कि अभी भी हम लोग कई पेशन्स को देखते हैं, जो की दिल्ली जाते हैं, इंस में जाते हैं, इलाज कराने जा अगर C.M. साब कर ऐसwart बोल में तो मानूंगा, और मैं विश्वास करूँगा हमारे C.M. पे कि स्वास सेवाइं बहुत बहत बहुत हुई होंगी, इस बात का मैं विश्वास करूँगा, और मैं मानूंगा इस बात को, बर जो जो बाते où जो जन्ता मुझे बता रही हैं, ज क्वामन मिनिमम प्रोग्राम के तहर जहां जहां मुझे ये फीड़बाइट मिला है इन चीजों को आप जरूर चेक करवाएं और जुरत है तो उसको जरूर उपलब्ट कराएं राज की कानुन वबस्ता गराश के ते में और ये चाहरी माननी मुख्यमंत्री जंगल राज का विकल बनकर आए थे और उन्होंने अपराद पर नियंतरन पाया था और इसी लिए मेरा विश्वास उनी पर ही है कि अगर एक भी कोई अपराद घटना घटती है आकरों में नहीं जाना मुझे पहले कम पहले जादा या अब कम या उस प्रदेश में जादा हमारे प्रदेश में कम उसमें नहीं जाना है अगर हमारे प्रदेश में एक भी घटना घटती है एक भी हत्या होती है एक भी अपरेंड होता है एक भी लूटमार होती है और मैं मानूगा जब मैं इस बात को कहूँगा कि मेरे मुख्य मंत्री भी उतने ही विशलित होते होंगे इन घटनाओं से इसको अगर हम लोग 100% या जितना भी अगर अभी भी मान लीज़ागर 10 घटनाओं हो रही है उसको अगर हम 5 भी कर लें किसी चीजों के सुधार से डायल हंडेड जब जंता मुझे बता रही है कि काम नहीं कर रहा है तो कहीं न कहीं वो चिंता का विशय है डायल हंडेड आप अपरादियों में कहीं भे पैदा करता है अगर 100 नंबर काम ही नहीं करेगा तो अपरादी में भे नहीं होगा पीडित कहां पे फोन करेगा हर किसी मैं आदिकान चिलों में अगर ये कामी नहीं कर रहा है तो इस फ़िच वन का मैं इ»? हम लोग इस भीच में ।ब मैं अपनी यातरा को लेगर बिज़ी था और इस बात को नहीं अरो मैंने कहा जाएक एक बार मेरी यातरा जब पूरी समापत हो रीक है कि जब सुझाब आ जाएंगे हम लोग अपना घोशना पत्र हम लोग तयार करेंगे और उस घोशना पत्र के साथ मैं मुख्यमंत्री जी से भी मिलूंगा और अगामी चुनाओ के बाद हम लोग जरूर चाहेंगे इस बार हम लोग देखें कोई भी एक गडबंदन की सरकार बंदिया तो उसमें common minimum program बनता है एक साथन यूनितम कारेक्राम गडबंदन की सरकारों में बनता है आमोमन तौर पर हम लोग देखते हैं कि ऐसा होता है इस बार ऐसा नहीं हो पाए क्योंकि माननी मुख्यमंत्री जी से पहले महागडवंदन का हिस्सा थे और वो बीच में हमारे गडवंदन में आये और उसके बाद एंड़े की सरकार बनी तो उस वक्त वो महाल नहीं था या वो समय नहीं मिल पाया कि तीनों पार्टी हापस में बैठें और कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के ओपर काम करें बढ़ हाँ उमीद करता हूँ कि 2020 परिनामों के बाद सरकार एक साजन यूनितम कारेकरम बनाएंगे जिसमें लोग जिन्शक्ति पार्टी के जितने भी घोशना पत्र में जो भी सुझाफ जनता से हम लोग को मिले हैं मेरा विश्वास है सुधार की गुंजाईश हर एक जगा होती है कुछ भी पॉफेक्ट नहीं होता अमरीका जैसी जो डेवलप कंट्रीज भी है वहाँ पर भी अगर आप बोलें कि अब सब हो गया और कोई सुधार की जरुरत नहीं है ऐसा संभव नहीं हर एक जगा सुधा मंतरी जी नहीं ही रखी है यहाँ पर उनोंने इस तरीके के काम किये हैं 15 साल पहले अगर मैं विकसेत राज़े बनाने की बात करता तो हास्यास पर लगता पर आज कहीं ना कहीं यह विश्वास भी उनोंने मुझे दिया है कि मैं विकसेत राज़े की में बात कर सकूं तो जंता बता रहें मेरा भी जम्मंदार पक्रण हो में बीच ब Süह और उम कैmor करिए भीदार हम साम फारकार का मेंखामी चाहूँगा है इस पर जर्जू की और से लगाता है, इस पर क्या रही है, इस पर क्या है? जर्जू की और से लगाता है, इस पर क्या है? चुनाओं में हर गाहों आजाकर हमने बादा किया कि हम लोगोंने गाहों तक बिजली पूँचाई है अब हम लोग Chapter पु Sleeping पुँचाएंगे साल के आखिर तक हम लोग खेट में बिजली पूँचाने का खां़ तो इसका हम्लों करेंगें तो इसके मलब ना किलों की आघ vrij इसे एप्रीशेट करता हूं जिलों में सुख स्वास को ले लीजे कारे हुए हैं पर जितने बाकि रहें कारे आपने उपकरण आपने दे दिये यह एक विकास का कारे हुआ जहां पर उपकरण नहीं तो पहुंचे बट अगर उस उपकरण को चलाने वाला कोई नहीं तो इस प्रफ़ाइब कर रहे हैं कि प्रफ़ेशा की मजीब हैं तो चलने वाला में नहीं कह रहा है जहां गया वहां की जनता ने मुझे बताया कि भई यहां पर नहीं है तो बारी स्वारी चलाइब पट्टा दूरे तो देखें मैं पूरा विश्वास रखता हूं पिछली बार मान हां हर जगा पिट्रॉल डीजल के दाम ख़ड रहे हैं इंडिया में बढ़ रहा है इसकी वज़ा क्या रहा है देखे इसका तो जवाब बैतर केंद्रिय प्रटोलियम मिनिस्टर ही इसको बता सकते हैं कि क्या कारण रहे दाम बढ़ने के बट उमीद करता हूं कि जिस तरीक से इंटरनाशनल मार्केट अभी अंस्टेबल चल रही है सिव इंडिया में ही नहीं पूरी जगह हम लोग देख रहे हैं जिस तरीके से एकॉनमी फ्लक्चुएट कर रही है कल हम लोग ने जिस तरीके से सेंसर्स को पूरी तरीके से धराशाई होते वे भी देखा पर उसका बेदा जवाब तो बैटोलिंग मिनिस्टर ही दे सकते हैं कि क्या ऐसे कारण रहे बट विश्वाज है मेरा हमारे प्रधान मंत्री पर की जल्दी इस परिस्तिदी को भी उनिंद्रस करेंगे कि आपने अभी के संबोदर में विश्वास की एमों और जन्ता की बात इन दोनों में कुछ गैप पाते हैं क्या आप नहीं बठ क्योंकी देखिए मैं बार पर में यह कह रहाँ मैं एक यात्रा पर हूं मैं जन्ता के भी जा रहा हूं मुझे लगता है कि कल गोगर कोई ज़विग के भी अगर कोई ने था अगर यात्रा पे निकलेंगे या मानए हूं मुख्यमंत्री जी अगर ऐसा सोचते हैं कि वो किसी ऐसी यात्रा पे सड़क मार के माथन सकत कोई जाए तो जाएं गे तो जन्टा उनको बताएगी तो जाएंगे तो जन्ता उनको बताएगी ही और ऐसा नहीं है कि इस यात्रा पे कोई डेवलोफ्ट स्टेट का कोई मुख्य मंत्री जाए तो जन्ता बोलेगी कि ने ने सब बहुत बढ़ी हो गया उसके बाद भी उस मुख्य मंत्री को भी जन्ता सुझाव देगी कि भाई अ तो अगर कोई भी ज़द्यू का नेता अगर रियात्रा पी अगर निकलता है तो उनके भी पास ये सारे सुझाव आएंगे ही आएंगे तो आप कह रहे हैं कि प्ली इस्ट्रूमेंट तक नहीं है तो क्या ये 15 साल के सासल काल में बीपी इस्ट्रूमेंट भी नहीं कि भी कौन सा चुनाओ आज हो रहा है और पदाए कि इन सारी बातों से ना मैं थोड़ा सा परेशान होता हूं और मैं इमानदारी से मैं आपको बोलूँगा देखिए मैं युगानेता हूं मेरी राजनीती अलग है और मैं चाहूंगा कि आप लोग इस बात को कम से हम आप इस हमें कोई सुधार की जरूरत नहीं है सब पौफेट हो गया मैं भी ये राग गाग आके मैं भी आगे निकल सकता था उसके बाद आप इस शाहर मुझसे आप ही कही कोई साथी मुझसे पूछते कि यहां पे तो सौसकेंदर का यह हाल है यहां पे तो सुरक्षा का यह हाल है आप ही मुझसे सवार पूछते हैं फिर भी मैं उसको जस्रिपाई करता कि नहीं निस सब बहुत अच्छा चल रहा है बहुत अच्छा चल रहा है मैं किमानदार कोशिश कर रहा हूं क्योंकि मैंने बाकी राज्यों में मैंने अनुभव किया है और ये मेरे लिए चिंता का कि क्यों नहीं हमारा प्रदेश उस तरीके से विकास कर पाया जब भारत एक साथ अजाद हुआ बाकी प्रदेश एक साथ अजाद हुए तो क्यों कहीं इतनी डेवलोप स्टेट्स बन गया और हमारा प्रदेश अभी तक भी अंडर डेवलोप अंडर डेवलोप भी रहा तो उसके लिए मैं ये किमांदार कोशिश कर रहा हूं मैं चाहता हूं कि भाईया लोगों का पलाएं नहीं हो मुझे नहीं अचा लगता जब कोई बिहार का लड़का दूसरे प्रदेश जाता है पढ़ने के लिए मैं चाहता हूं कि भाई के लड़के आए यहाँ पर बढ़ने के लिए बाहर के लड़के आए यहाँ नौगरी करने के लिए कल मैं फ्लाइट से आ रहा था मुझे 10-15 मुझे उस फ्लाइट में लड़के मिले जो कि बॉमबे में काम करते थे और उन्होंने मुझे बोला कि भाया क्यों नहीं हम लोग यहां पर आईटी जॉब्स क्रेट कर सकते हैं बोलते हैं हम लोग बॉंबे में जाते हैं बॉंबे में हम लोग आईटी सेक्टर में हम लोग काम करते हैं जितना मैं कमाता नहीं हूँ, उससे जादा होली दिवाली घर पे कोई बिमार हो गया, उसके आने जाने की खर्चे में मेरा पैसा निकल जाता है, मैं सेविंग कुछ करी नहीं बाता हूँ, देखिए अब सरकारों को कही ना कही इस पे तो काम करना ही होगा, सरकारों की ही जिम करना होगा, MNCs वगरा सबको और उनको आपको वो उस तरीके का इंफरस्टर्चर, एक सेटप पूरा आपको देना होगा, ताकि वो आके यहां पर अपने इंडस्ट्री लगा सकें, IT कंपनी यहां पर आ सकें, ताकि यहां पर जॉप्स क्रेट हो सकें, यहां पर जॉप्स क हम लोगा मच बेटर होगा, जो दूसरे प्रदेशों में जाते हैं, और वहां पर जाकर खर्च करते हैं, वो कहीं ना कहीं, अगर वो सारे संसादन, अगर हमें यहीं पर मिलते हैं, और वो यहीं पर अर्न भी करते हैं, यहीं पर इन्वेस्ट भी करते हैं, तो हमारी एकॉन जिस तरीके से मैं चाहता हूं कि हो कई अभी ऐसे उद्योग हैं जो कि हमारे प्रदेश में हैं पर वो बन पड़ें उनको हम लोग प्रमोट कर सकते हैं देखिए अगर आप रिविन्यू अगर आपको जनरेट करना है तो ये सारी चीज़े हम लोग और करने की जुरवत उनको हम दुबारे से कैसे शुरू करें एक रिसर्च टीम बनाए ना उस पर उसको हम लोग शुरू करें या फिर जितने हमारे परेटक स्थाल हैं मैंने इसको पहले भी मैंने एक बाद बोला था क्योंकि मेरे खुद की लोग सवा में लचवार आता है भगवान महावीर का ज लचवार की अगर मैं परिकुलर नी बात करूं जैन समुदाय के लोग राष्टे नहीं अंतराश्टे सर पर बहुत हैं जो कि इसमें आस्था रखते हैं गया जिस तरीके से हम लोग ने डेवलप किया लचवार को हम लोग कर सकते हैं उसको हम लोग इस तरीके से जिस्जिशाय होता या फिर कैबिनेटी का हिस्सा होता तो हमारे लिए चीजों को आप कि आप अपनी संग्या पर चिन्वाल लड़े यह श्युर्ण अब हुशा भी समएए आजवार हकी का जाज़ आपने उसे सवार पूचा था तुरंट चुनाव होने वाले हैं विधर्बर्जित के, तो इसी मेनल स्रोटिफिकेशन भी हो जाएगा, तो क्या उत्पर आप लोग जावेधारी करेंगे, तो क्या आप पहले ही शीड़ाइगे, यह अगर हम लोग करेंगे थे कि जो हम लोगी वो वाली भी सीड़ी थे कि व कि श-烏light ताह आप लोगी शधा, टए्यबर के श-चेस हैं से तो को क्या दूज हो जाप लोग वाल कि वरुद्पा ये